अगर आप भी रात में मोबाइल को तकिये के नीचे या फिर पांस लेकर सोते हैं तो इस वीडियो को ध्यांग से देखिए पहली बात यह है कि जब आप मोबाइल को साथ लेकर सोएंगे तो मैक्सिमम चांस है कि आप सोने की बजाए मोबाइल का यूज करोगे और जब आप मोबाइल टीविया लैप्टोप जैसी चीजों का यूज करते हैं रात में तो उन से निकलने वाली ब्लू लाइट हमारी आँखों पर पड़ती है जिससे हमारे दिमाग को लगता है कि अभी दिन है और हमारा दिमाग मेलाटोनिन नाम की हर्मोन को रिलीज ही नहीं करता जिसके रिलीज होने से हमें नीद आती है बेसिकली हमारे दिमाग को मैनुपलेट किया जाता है इसके अलावा मोबाइल से निकलने वाला रेडियेशन जो की रात को 900 MZ तक पहुँच जाता है हमारे दिमाग के लिए काफी ज़्यादा खतरनाक होता है बेसिकली हमें हैडेक हो सकता है मसल्स पेंज हो सकता है इसके अलावा कई सारे हेल्थ इश्यूस हो सकते हैं कई सारी स्टडीज में तो इसे कैंसर का कारण भी बताया गया है तो गाइस आज के बाद आप मोबाइल को दूर रख के सोएं उसे स्विच ओफ कर सकते हैं फ्लाइट मोड लगा सकते हैं या फिर अगर आपको पास लेकर ही सोना है तो कम से कम उसको चार से पांच विट की दूरी पर रखे ऐसे इंफोर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए गुट बै